नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल मनेकैडमी में दोस्तों हमने कल एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें हमने आपको बताया था कि आपको कच्छत दस कहां से पढ़ना है कैसे पढ़ना है और अगर अभी तक आपने कुछ नहीं पढ़ है यान कि आपकी पढ़ाई ठीक ठाक नहीं चल रही है तो अब आप क्या पढ़ें जिससे आप 60-70% आराम से बना ले जाओ और जो अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं उनके लिए भी यूच्फुल वीडियो है जे और जिन्होंने अभी तक कुछ नहीं पढ़ा है अब उप बहुत ही उच्फुल वीडियो है तो पूरी देखना वीडियो को मैं जो चीजें बता रहा हूं मैंने कल आपको एक अध्याय के बिज्ञान के टिक लगवाए थे सीरेज में जे सीरेज का नाम है पर एक छपूर ठीक है बहुत अच्छी सीरेज ये कक्छा दस के लिए इसके इंपोर्टेंट कोश्चन मैं आपको टिक लगवाने जा रहा हूं दोस्तो इसका इंपोर्टेंट कोश्चन है पहला है एक्वारेजिया क्या होता है ये इंपोर्टेंट कोश्चन है और इसको अच्छे से आप याद करना है दोस्तो मैं यहां आपको क्या बताने जा इंपोर्टेंट कोश्चन जो आपकी पूछे जाते हैं 100% पूछे जाते हैं और अगर आपको बिस्वास ना हो तो मेरी पुरानी वीडियो उठाकर देख लीजिए पिछली साल मैंने जितने भी कोश्चन टिक करवाय थी पूरे के पूरे कोश्चन आये थे तो आपको प्लाष्टर और पेरिस के दो महत्पूर्ण उपयोग लिखिए थीक है तो जिए दो महत्पूर्ण उपयोग हैं प्लाष्टर और पेरिस होता है उसके जो इंपोर्टेंट ठीक है अंगला कोश्चन है पीतल वम तामे के बरतनों में ध़ी येवम खट्टे पदार्थ क्यो हो सकते हैं ठीक है अंगला question है किलोर छार अवी किरिया से क्या समझते हैं ये question और को tick कर लेजिए अमल डिक घार सूचक किसे कहते हैं ठीक है इसको भी tick कर लेजिए बेकेंग ωडाका रासारेनिक सोतर गाईओं एक अपयोग लखिए अंगला है अमलिये वर्षा कब होती है कारण एबं इसकी प्रभाव लिखी है ठीके तो इसके अगर आपके पास सीरेज है तो बहुत अच्छी बात है ठीक लगाते जाए और आपके पास अगर सीरेज नहीं है तो आप इसमें से लिख सकते हैं वीडियो को रोक रोक कर लिख सकते हैं ठीके, नेक्स्ट कोश्चन है बिरंजक चूर का रासने एक नाम सूत्र एबं दो प्योग लिखिए ठीके, तुझे इसका नाम है सूत्र लिखा है, दो प्योग लिखए है अमने चार में अंतर इंपोर्टेंट है इसको अच्छे से याद कर लेना next है pH परिवरतन pH परिवरतन के कारण दंत 6 किस प्रकार होता है इससे कैसे बचा ज़सकता है यानिकि pH के मान में परिवरतन के कारण हमारे दातों का अच्छे होने लगता है उसका कारण गया है तुझे इसका अंसर दे रखा है ठीक है अब जी कोछ दो-दो ओपियोग लिखना है जैसे कि बैकिंग सोडा का ब्रंजक चूड का हम लगवा चुके पीछे धोने का सोडा है यह पूछे जाते हैं इनको आप याद कर ले ना दो-दो पॉइंट याद करना है ठीक है नेक्स्ट अध्या है हमारा अध्या तीन तो दोस्तो अध्या तीन के देखिये ध्यान से देखिये दोस्तो अध्या तीन है धातू एबं अधातू हम ले छार अपन पढ़ चुके हैं जो छे नमर का आना है धातू एबं अधातू पां एक नम्मर वाले आते हैं इनकी बना की डाल दूँगा ठीक है देखिए दोस्तों इसका important question है ऐसी धातू का उधारन दीजिए जो कमरे के ताप प्रत्रव होती है चाकू से आसानी से काटा जा सकता है उश्मा की सबसे अच्छी चालक होती है देखिए ये 2024 में पूछा गया है देखिए इस में ध्यान से आपके आंसर दे रखें आप इनको पढ़ लीजिए नेक्स्ट question है आगातबर्द तथा तन का अर्थ बताईए तो आगातबर्द और तन जै देखिए आगातबर्द का परिवासा दे रखी है और यहां आपको तन का परिवासा दे रखा है ठीक ह next question है sodium को kerosion में डोवो कर क्यों रखा जाता है sodium sodium एक Δातो होती है य reacts अधिक किरियासील धातो होती है इसलिए इसको kerosion यान की मि equations के तेले में डोवो कर रखा जाता है ठीक है अगला question है titanium को रेडनेतिक धातो क्यों केती है तो दोस्तो टाइटेनियम एक भहुत ही कठोर धातो होती है कहें तो भहुत ही मचबूत धातो होती है और इसके इसका उप्यूग जानतर जो युद्ध में सामिल होने बाले हत्यार होते हैं मसीनरी होती है उनको बनाने में और जो समुद्र में जहाज बगेरा चलते हैं उनको अंगला question है लोहे को जंक से बचाने के दो तरीके बताईए तो देखिए लोहे कैसे बचा सकते हैं पैंट करके तेल लगा कर ग्रीस लगा कर जस्ती करण करके ठीक है चलिए अंगला question है एनीमिया के रोगी को लोहे तत्व योक्त पालक खाने की सलाय क्यों दी जाती है यान कि जिसको एनीमिया का रोग होता है उसको पालक क्यों खाने को दी जाती है क्योंकि पालक में सबसे जान्दा क्या होता है हीमोगलोबन पाया जाता है आयरन पाया जाता है इसल के रोगी को लोई तत्वे योगत पालक खाने की सलाय दी जाती है ठीक है अंगला कोश्चन है आपके रसुई घर में मौजुद धातुएं कौन-कौन सी है तो रसुई घर जहां हमारा खाना बनता है उसमें कौन-कौन सी धातुएं होती है सिधी सी बाते तामभा होता है भूण को बखें लिए अंगला इंप्पोर्टन कोश्चन है देखिए दोस्तों जिप पूछा जाता है नियमलिकत-पदों को परिवास्थ कीजिए सब से पहले एक खनज़ क्या होता है,oniais की क्या होता है गैंग क्या होता है दोने क्या होता हिस आते हैं पूछे जाते हैं इनको आप याद कर लेना ठीक है अंगला कोश्चन है धातूएं अधातूएं अब यहां देखिए इसके भौते गुण दे रखें इसमें से दो नम्मर का पूछा जाता है तो दो पूछे जाते हैं आप से पूछे जाएंगे धातू और अधातूओं की दो दो भौते गुण की तुलना कीजिए अंतर लिखिए तो देखिए ध्यान से दो दो आपको पढ़ लेना है कोई भी दो आपको जो अच्छे लगें वो आपको पढ़ लेना है ओके अंगला है आपका धातूओं और अधातूओं की राशा निगुण की तुलना करें तो यह दोनों को आपको दो दो कर लेना है इनके आपस में, ठीक है, ध्यान से, यह देख लीजिए, आपको जो दो अच्छे लगएं, जो याद हो जाएं, वो आप कर लीजिए, ठीक है दोस्तों, तो हमारा दो और तीन अध्या के question, important question टिक हो चुके हैं, यहीं तक हम इसको अभी कर रहे हैं, क्योंक लीजिए तरीके से, नोर्स बना लीजिए, चाहो तो, नोर्स बनाएंगे तो और बहतर रहेगा, ठीक है, उसके बाद फिर मिलते हैं, नेक्स्ट वीडियो में, जब तक मस्त रहिए, पढ़ते रहिए, आंगे बढ़ते रहिए, और हमारे चैनल पर नए हैं, तो इसको सब् कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर देजिए, ठीक है, धन्यवाद,